हेलो स्टूडेंट, तो इस क्लास में हम लोग यहाँ पे Engineering Graphics का जो प्रीवियस ईयर एग्जाम में क्वेश्चन पेपर पूछे गए थे उसको मैं यहाँ पे आपको कराने वाला हूँ। तो इस वीडियो में मैं आपको यहाँ पे MCQ कराऊंगा। जैसा कि आप लोग सभी जानते होंगे Engineering Graphics में आपका जो 20 MCQs होता है, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जो एक क्वेश्चन जो होता है वो एक नंबर का होता है और इसका बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है आपके एग्ज़ाम को पास करने में, ठीक है। क्योंकि यदि 20 MCQ में से आप 15 MCQ भी आप यदि सही सही कर लेते हैं तो आपका एग्ज़ाम पास करने में आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगा, ठीक है। तो इसी टाइप के क्वेश्चंस जो आपके आने वाले एग्ज़ाम, जो कि आपका अप्रैल मंथ में एग्ज़ाम होने वाला है 2023 में, उसमें भी आपका इसी टाइप के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। और जो MCQ अभी मैं आपको कराऊंगा इसमें से बहुत सारे क्वेश्चंस आपको सेम क्वेश्चन देखने के लिए भी मिलेगा, ठीक है। तो इसके बाद और भी वीडियो मैं लेके आऊँगा जिसमें कि आपको MCQ मैं कराऊंगा, एक प्रीवियस ईयर वाले भी होंगे कुछ और कुछ अदर MCQ भी होंगे, ठीक है। तो आप लोग वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा यदि आपने नहीं लाइक किया है तो, और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और जो भी आपका फ्रेंड है उसके साथ वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा, ठीक है। तो ये जो क्वेश्चन है ये देख सकते हैं 2021 में इवेंट में पूछा गया था Engineering Graphics आपका फर्स्ट और सेकंड सेमेस्टर में, ठीक है। तो चलिए चलते हैं और देखते हैं पहला क्वेश्चन जो है वो क्या पूछा गया था यहाँ पे, ठीक है। तो सेम इसी तरह के क्वेश्चंस आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा अभी जो फिलहाल एग्जाम होगा उसमें भी। तो पहला जो क्वेश्चन है आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं स्क्रीन के ऊपर आ चुका है और ये क्वेश्चन आपका a device which does the function of T square set square protractor scale, ठीक है। तो यहाँ पे आपसे देखिए क्या पूछा गया, पूछा गया आपका कि वह डिवाइस का आपको नाम बताना है, वैसा डिवाइस का जो आपका इस तीनों का काम अकेले करता है। सेट स्क्वायर हो गया आपका, टी स्क्वायर हो गया, प्रोटेक्टर हो गया, स्केल हो गया, ये सारा चीज़ का फंक्शन जो होता है वो अकेले परफॉर्म करता है, ठीक है। तो ऑप्शन यदि आप देखिएगा तो ऑप्शन में मैंने आपको पहले भी क्लास में भी ये कराया हुआ है और जो मैंने पीडीएफ दिया हुआ था थ्योरी का उसमें भी मैंने बताया हुआ था, ठीक है। तो मिनी ड्राफ्टर जो होता है ये सबसे इंपॉर्टेंट टूल्स आपका मिनी ड्राफ्टर, और ये अकेले इन सभी का काम जो है कर देता है, ठीक है। तो ये जो हो जाएगा इसका राइट आंसर क्या, बी नंबर होगा मिनी ड्राफ्टर। और इसको याद रखिएगा ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए, ठीक है। तो मिनी ड्राफ्टर जो है वो आपका T square, set square, protractor, scale, ये सभी का काम जो है अकेले करता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन जो आपके पास हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में रहेगा, आप एग्जाम में भी आंसर जो हिंदी इंग्लिश दोनों में कर सकते हैं, मिक्स में भी कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो जो बच्चे जिनको इंग्लिश में प्रॉब्लम होता है उनको घबराना नहीं है, क्वेश्चन हिंदी में भी रहता है तो आप हिंदी में पढ़ के आसानी से आंसर कर सकते हैं, ठीक है। आप एग्जाम में चाहें तो हिंदी में भी लिख भी सकते हैं। तो चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। In the engineering system of, uh, paper size, ठीक है, engineering system of paper size, जैसे कि आप लोगों ने पढ़ा होगा ड्राइंग शीट भी बोलते हैं इसको, या पेपर साइज जो उसका होता है ड्राइंग शीट का, उसका आपको यहाँ पे पूछा गया ए टू साइज़ का, ठीक है। तो मैंने आपको क्लास में भी कराया था, जो ड्राइंग शीट होता है ए जीरो से स्टार्ट होता है, ए वन होता है, ए टू होता है, ए थ्री होता है, इस तरह से चलता है, ठीक है। तो यहाँ पे आपसे जो पूछा गया वो है ए टू साइज़ का, ठीक है। तो ए जीरो जो होता है ये आपका होता है आठ सौ इकतालीस और ग्यारह सौ नवासी का, ठीक है। तो ये होता है आपका ए जीरो साइज़ का। तो यहाँ पे आपसे पूछा गया ए टू, तो ए टू का जो साइज़ होता है वो आपका होता है कितना, चार सौ बीस इंटू पाँच सौ चौरानवे एम एम, ठीक है, मिलीमीटर। तो ये याद रखिएगा। तो ए टू साइज़ जो होगा वो क्या हो जाएगा, चार सौ बीस और पाँच सौ चौरानवे एम एम का होता है, यानी सी नंबर जो होगा इसका राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन क्वेश्चन नंबर दो का, ठीक है। तो इसमें से कोई भी आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है, ए ए जीरो का भी पूछ सकता है, ए वन पूछ सकता है, ए टू, किसी का भी साइज़ आपसे पूछ सकता है, ठीक है। तो आपको क्या करना है, तो सभी का याद कर लेना है, ठीक है। ये नहीं कि सिर्फ ए टू का आया है तो ए टू का ही याद करेंगे। चार पांच तरह का आपका होता है ड्राइंग शीट, उसका आपको सबका साइज़ आपको दिमाग में रखना है, बहुत ही आसान होता है, सारा एक दूसरे से रिलेटेड होता है, जो कि मैंने आपको क्लास में भी कराया हुआ है, ठीक है। तो सभी का साइज़ आपको याद रखना, कोई भी एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या आपका, इन कंपास, ठीक है। तो आप लोग कंपास में जो होता है लेंथनिंग बार आप लोगों ने पढ़ा होगा, इसको भी मैंने पढ़ाया था थ्योरी क्लास में। तो लेंथनिंग बार जो होता है आपका, लेंथनिंग बार, इसका यूज़ बताना आपको, क्यों इसको यूज़ किया जाता है, ठीक है। तो आप लोग जानते होंगे कंपास जो होता है बेसिकली आपका, ये इसका यूज़ किया जाता है सर्कल बनाने के लिए, ठीक है। इसमें आपका दो तरह का कंपास होता है, एक स्मॉल साइज़ होता है, एक लार्ज साइज़ कंपास होता है, ठीक है। तो स्मॉल साइज़ जो कंपास होता है वो छोटे डायमीटर का सर्कल बनाने के लिए यूज़ होता है, और बड़े से बड़े के लिए हम लोग बिग साइज़ का यूज़ करते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए एक लेंथनिंग बार भी यूज़ होता है इसमें कंपास में। पहला तो हो गया कंपास का यूज़ हो गया सर्कल बनाने के लिए। अब लेंथनिंग बार जो होता है ये बेसिकली क्या करता है, बड़े साइज़ का, यदि हमको बहुत बड़ा कंपास सॉरी सर्कल बनाना होगा तो उसके लिए उसमें क्या किया जाता है, एक लेंथनिंग बार जो है उसको जोड़ दिया जाता है, जिससे जो उसका, जिसमें कि हम लोग पेंसिल लगाते हैं उसका जो साइज़ होता है वो क्या होता है, बढ़ जाता है, ठीक है। जिसके वजह से लंबे हम लोग जो है लंबा आकार का क्या कर सकते हैं, बना सकते हैं सर्कल को, है ना। इसलिए लेंथनिंग बार इसमें बेसिकली यूज़ किया जाता है। तो क्या होगा इसका राइट आंसर, तो ड्रॉ करने के लिए लार्ज डायमीटर का सर्कल, ठीक है। तो ए नंबर जो होगा इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन क्वेश्चन नंबर थ्री का ए नंबर, ठीक है। तो लेंथनिंग बार जैसे ही देखिए मतलब समझ जाइए कि बड़े साइज़ का हमको क्या करना होगा, सर्कल बनाना होगा, यानी लार्ज डायमीटर का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर आपका, देखिए क्वेश्चन नंबर फोर आ चुका है। तो आंसर कीजिए जल्दी से, जो बच्चे को आंसर पता है वो लोग नीचे आंसर कमेंट करेंगे अपना। तो देखिए इसमें क्या पूछा गया आपका, all dimension are in M M, ठीक है। इसको जो आप लोग कहाँ पे स्पेसिफाई कीजिएगा, तो all dimension are in M M जो होता है आपका, ये चीज़ आपका कहाँ पे लिखा जाता है, तो ये आपका टाइटल ब्लॉक में लिखा जाता है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर इसका क्या होगा, बी नंबर जो होगा राइट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका। क्वेश्चन नंबर देखिए फाइव जो आपका इसमें पूछा गया है इन ऑर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन, ठीक है। ऑर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन मैंने आप लोगों को पढ़ाया था, उसमें एक्स वाई लाइन हम लोग डालते थे, एक्स वाई लाइन जैसे कि आप लोग जानते हैं ऑर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन में सबसे पहले हम लोग क्या करते थे, फर्स्ट एंगल और थर्ड एंगल प्रोजेक्शन हमको ड्रॉ करना रहता था, जिसमें हम लोग सबसे पहले रेफरेंस लाइन डालते थे, जिसको एक्स और वाई बोलते थे और एक्स डैश और वाई डैश बोलते थे, ठीक है, है ना। एक्स और एक्स वाई बोलते थे और एक्स डैश वाई डैश बोलते थे ना। तो ये आपका क्या कहलाता था, तो रेफरेंस लाइन कहलाता था। तो ये चीज़ याद होगा आपको। तो ये क्या हो जाएगा, रेफरेंस लाइन हो जाएगा, यानी सी नंबर इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्स देख लेते हैं क्या है।
क्वेश्चन नंबर सिक्स में देखिए क्या कर रहा है, true shape of inclined surface of an object can be obtain on the dash, ठीक है। तो यहाँ पे आपको बताना है, देखिए ट्रू शेप कहने का मतलब क्या है, कह रहा है कि कोई भी यदि मान लीजिए एक इंक्लाइंड सरफेस आपका इस तरह से कोई एक सरफेस है जो कि इंक्लाइंड है, ठीक है, तिरछा सरफेस, इस तरह से झुका हुआ सरफेस है, ये वाला सरफेस की मैं बात कर रहा हूँ, ये जो कि आपको यहाँ पे दिख रहा होगा तिरछा है, इंक्लाइंड सरफेस है, कुछ एंगल पे इंक्लाइंड है, झुका हुआ है। इसका कहता है ट्रू इमेज। ट्रू इमेज कहने का मतलब क्या है कि जैसा हमको यहाँ पे दिख रहा है सेम वैसा ही इसका प्रोजेक्शन बनना चाहिए, सेम सेम देख सकते हैं यहाँ पे, ये आपका यहाँ पे इस तरह से इतना दिख रहा है तो इसमें भी यही सेम दिखना चाहिए। तो ये जो होगा किस, अ, हमारा किस, अ, यहाँ प्लेन पे दिखाई देगा, ये चीज़ आपको पूछा गया, ठीक है। मान लीजिए ये हमारा क्या है ऑब्जेक्ट है, जब हम लोग सामने से देखते हैं किसी भी ऑब्जेक्ट को, यदि हम लोग इसको फ्रंट व्यू से देखते हैं तो ये एक सिर्फ लाइन के फॉर्म में हमें दिखाई देता है, ठीक है। पूरा इसका जो शेप है ये हमें इंक्लाइंड शेप नहीं दिखता है, ठीक है। तो ये जो इंक्लाइंड शेप कहाँ पे दिखता है, तो ये आप याद रखिएगा ऑक्सिलरी प्लेन होता है। तो जहाँ पे भी हमारा इंक्लाइंड सरफेस है उसके जस्ट ऊपर में इसको हम लोग एज्यूम करते हैं प्लेन को, जस्ट उसी के ऊपर में, तभी उसका क्या होगा ट्रू शेप हमें दिखाई देगा। मतलब जितना उसका लेंथ है विड्थ है वो सेम हमें यहाँ पे दिखाई देगा। तो वो कौन सा प्लेन होता है, तो वो ऑक्सिलरी प्लेन होता है, ये चीज़ आप याद रखिएगा, ठीक है। तो ट्रू शेप जब भी पूछा जाएगा किसी भी इंक्लाइंड सरफेस का तो वो कहाँ बनता है, तो ऑक्सिलरी प्लेन के ऊपर बनता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आपका क्या है, यहाँ पे देखिए in first angle projection method बोला जा रहा है, यहाँ फर्स्ट एंगल प्रोजेक्शन मेथड में relative position of object plane and observer are. तो आपको बताना फर्स्ट एंगल प्रोजेक्शन जो होता है उसमें हमारा ऑब्जेक्ट प्लेन हो गया ऑब्जर्वर, ये तीनों का पोजीशन कैसा होता है, ठीक है। तो जैसा कि मैंने आपको बताया था फर्स्ट एंगल प्रोजेक्शन का मतलब क्या है, आपका ऑब्जेक्ट जो रहता है वो फर्स्ट क्वाड्रेंट में रहता है, ठीक है। तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में ऑब्जेक्ट रहता है तो प्लेन कहाँ होता है, प्लेन इसके पीछे। तो यहाँ देख सकते हैं यहाँ पे आपका ऑब्जेक्ट और देखने वाला इधर रहेगा आपका देखने वाला, ठीक है। ऑब्जेक्ट जो होता है वो बीच में होता है और प्लेन जो होता है ये पीछे होता है और ऑब्जर्वर जो होता है वो आपका सामने होता है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए कौन सा इसमें सही होगा, तो ऑब्जेक्ट मैंने क्या बोला, ऑब्जेक्ट मिडिल में रहेगा। देखिए object is placed in between, yes, तो ये वाला क्या होगा सही हो जाएगा। ऑब्जेक्ट जो होगा वो किस में रहता है, दोनों के बीच में रहता है, प्लेन पीछे रहेगा और ऑब्जर्वर आगे रहेगा और बीच में आपका कौन रहेगा, ऑब्जेक्ट रहता है, ठीक है। तो ए नंबर जो होगा इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं और क्या क्वेश्चंस पूछे गए थे। तो ये सारे क्वेश्चंस जो हैं 2021 में पूछे गए थे और इसमें कुछ क्वेश्चंस जो है ये 2022 में भी पूछा गया था, इसी से रिपीट हुआ था 2022 में, और हो सकता है 2023 में जो अभी फिलहाल एग्जाम होगा अप्रैल में, उसमें भी इससे क्वेश्चंस आपको देखने के लिए मिल सकता है, ठीक है। इसलिए आप लोग क्वेश्चन को अच्छे से ध्यानपूर्वक कीजिएगा। तो चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये क्वेश्चन देखिए क्या है, ऑब्जेक्ट that are symmetrical, ठीक है, can be shown effectively using this type of sections. बताना आपको कोई भी ऑब्जेक्ट जो कि आपका सिमेट्रिकल है, सिमेट्रिकल कहने का मतलब उसका ये होता है यदि हम उसको बीच से काट दें तो हमें दोनों तरफ से जो है सेम चीज़ दिखाई देगा, ठीक है। यदि हम लोग बीच से किसी भी ऐसा ऑब्जेक्ट जो कि सिमेट्रिकल, सिमेट्रिकल मतलब क्या है, जिसको बीच से हम लोग यदि कट कर दें, इधर वाला जो पोर्शन होगा सेम, इधर दूसरा पोर्शन होगा वो भी सेम ही होगा, ठीक है। इसको जो हम लोग सही से किस तरह से देख सकते हैं, तो इसको हम लोग हाफ व्यू, हाफ सेक्शन में देख सकते हैं, ठीक है। इसका जो राइट आंसर होगा वो कौन सा होगा, बी नंबर होगा। तो जो सिमेट्रिकल ऑब्जेक्ट होता है उसको बीच से मिडिल से कट किया जाता है, यानी हाफ सेक्शन किया जाता है उसको सही से देखने के लिए, ठीक है। इसका राइट आंसर कौन सा होगा, बी नंबर होगा, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन यदि वीडियो आपको पसंद आता है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। और यदि आपको कोई भी टॉपिक में Engineering Graphics में प्रॉब्लम है तो आप लोग नीचे कमेंट करके बताइएगा, ताकि मैं उसके ऊपर वीडियो बना के आप लोगों का हेल्प कर सकूँ, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, हिडन लाइन आर ड्रॉन। तो मैंने आप लोगों को पढ़ाया था हिडन लाइन। हिडन लाइन पहले समझ लीजिए हिडन लाइन का यूज़ क्या है। तो हिडन लाइन छुपे हुए भागों को दर्शाने के लिए हम लोग Engineering Graphics में यूज़ करते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं हिडन लाइन बेसिकली कैसे डाला जाता है। तो आप लोगों को पढ़ा होगा इस तरह से डैश डैश करके हिडन लाइन जो है डाला जाता है, ठीक है। तो ये जो होता है नैरो होता है, ठीक है। ये जो लाइन आप देख रहे हैं, ये जो मैंने डाला अभी जस्ट, ये कैसा लाइन होता है, तो नैरो होता है और डैश लाइन होता है, ठीक है। तो याद रखिएगा। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, डैश और नैरो। नीचे देख सकते हैं डैश और वाइड भी है, वाइड नहीं रहेगा, ये कैसा होगा, नैरो, छोटा छोटा होता है। वाइड मतलब बड़ा, इस तरह से बड़ा बड़ा लाइन जब पड़ेगा तो उसको हम लोग वाइड बोलेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे इसका राइट आंसर क्या होगा, ए नंबर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट और क्वेश्चन देखते हैं क्या क्या पूछा गया यहाँ पे। तो देखिए दस नंबर क्वेश्चन देख लीजिए, मिडिल आ चुका है। दस नंबर क्वेश्चन आपका dash is part of dimension. तो इसमें पूछा गया डायमेंशन का कौन सा पार्ट है। तो नीचे आप लोग चार ऑप्शन देख रहे हैं, तो डायमेंशन का आपको पार्ट बताना। तो चलिए सबसे पहले मैं बता देता हूँ, डायमेंशन जब हम लोग करते थे तो आप लोग देखे होंगे दोनों तरफ हम लोग दो लाइन डालते थे इस तरह से, उसके बीच में एक लाइन हमारा ये डालाता था, उसके बाद इधर हम लोग एरो डालते थे और इस साइड में भी एरो डालते थे। और ये कैसा एरो होता था, तो ये क्लोज एरो होता था, है ना। इस तरह से हम लोग इसी को बोलते हैं तो डायमेंशनिंग, ठीक है। तो इसमें देखिए ये जो दो लाइन देख रहे हैं, ये लाइन और एक इस इधर से वाला लाइन, इसको क्या बोलते थे, इसको हम लोग बोलते हैं एक्सटेंशन लाइन, ठीक है। ये दोनों साइड में जो एक एक लाइन है आपका, इसको एक्सटेंशन लाइन बोलते थे। और ये जो हमारा, इसको क्या बोलते थे, एरो हेड बोलते थे। और ये जो हमारा क्या है, डायमेंशन लाइन है, है ना। ये जो बीच वाला लाइन है ये वाला, इसको क्या बोलते हैं, डायमेंशन लाइन। तो देखिए ये तीन चीज़ इसमें होता था। पहला क्या है, एक्सटेंशन लाइन होता है, डायमेंशन लाइन होता है और एरो हेड होता है। ये तीन चीज़ से हम लोग डायमेंशन जो है वो करते हैं, ठीक है। अब इसमें देखिए पहला क्या सेंट्रॉइडल लाइन है, तो ये तो था नहीं डायमेंशन में। एक्सटेंशन लाइन है, एक्सटेंशन लाइन बिल्कुल एक्सटेंशन लाइन हमारा है। ये जो दो लाइन होता था इसी को हम लोग क्या बोलते थे, एक्सटेंशन लाइन बोलते थे। तो बी नंबर जो होगा इसका राइट आंसर हो जाएगा। तीसरा ऑप्शन देखिएगा तो कटिंग प्लेन है, ये तो है नहीं, सिमेट्री लाइन ऑफ सिमेट्री ये भी नहीं है, है ना। तो कौन सा राइट आंसर होगा, एक्सटेंशन लाइन। ये दोनों लाइन जो होता है हमारा एक्सटेंशन लाइन होता है और ये क्या है, डायमेंशन का पार्ट है, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन।
उसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्वेश्चन नंबर इलेवन क्या आपका बी आई एस. तो बी आई एस आप लोगों को मैंने बताया था, बी आई एस जो होता है क्लास में ये क्या होता है, ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड, है ना। यानी ये आपका भारत सरकार के द्वारा एक जो है आपका कह सकते हैं एक संस्था है जो हमारा Engineering Graphics में सभी चीज़ों को डिसाइड करता है, ठीक है। Engineering Graphics में सभी चीज़ को डिसाइड करने के लिए एक संस्था है जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, बी आई एस बोलते हैं। तो बी आई एस के अनुसार यहाँ पे बताना, अकॉर्डिंग बी आई एस के अनुसार dimensional value of diameter of a circle should be, ठीक है। तो जब हम लोग डायमेंशन करते थे, कोई भी सर्कल होता था, इसका हम लोग डायमीटर को दिखाने के लिए जो हम लोग डायमेंशन करते थे तो आप लोगों को पता होगा, उसके लिए हम लोग क्या यूज़ करते हैं, फाई यूज़ करते थे ना। फाई जो होता है इसको हम लोग यूज़ करते थे फाई को। तो यहाँ बोलना dimension, dimension, dimensional value of diameter of a circle should be, तो डायमेंशन वैल्यू जो होता था उसको हम लोग फाई के पहले लगाते थे, ठीक है, या बाद में लगाते थे, आप लोग बताइए। तो फाई जो होता था उसको पहले रखते थे, उसके बाद हम लोग डायमेंशन वैल्यू रखते थे ना। तो फाई जो होता था वो पहले आता था, उसके बाद वैल्यू हम लोग डालते थे फाइव फाइव, है ना, इस तरह से डालते थे। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो इसका हो जाएगा आपका राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर, है ना। तो ये चीज़ आप देख लीजिएगा, ठीक है। तो फाइव से डिनोट बेसिकली यहाँ पे क्या जाता और उसको पहले लिखते थे फाइव फिर फाइव, ठीक है। उसको चलिए नेक्स्ट देखते हैं हम लोग, है ना। तो फाइव का जो चिन्ह होता था वो क्या आता था, पहले आता था, यानी बी नंबर इसका राइट आंसर होगा। उसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा, आर एफ जो आपका रिप्रेजेंटेटिव फ्रैक्शन जो होता है, जिसको आप लोग बोलते हैं, इस is always, पूछा गया है कि आर एफ जो होता है आपका वो ऑलवेज होता है, हमेशा होता है, लेस देन वन होता है, ग्रेटर देन वन, वन के बराबर या ग्रेटर देन वन, या ऑल इनमें से सभी होगा, ऑल ऑफ एबव, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, तो मैंने आपको बताया था आर एफ रिप्रेजेंटेटिव फ्रैक्शन, ये क्या होता है, रेशियो होता है आपका, किसके किसका रेशियो होता है, तो ऑब्जेक्ट का लेंथ जो कि हम लोग ड्राइंग शीट पे लेते हैं और उसका एक्चुअल लेंथ होता है जो कि वास्तव में ऑब्जेक्ट का लेंथ रहता है, और जो ड्राइंग शीट के ऊपर लेंथ लेते हैं उस दोनों का रेशियो को हम लोग आर एफ बोलते हैं, ठीक है। तो रिप्रेजेंटेटिव फ्रैक्शन जो होता है ये आपका लेस देन भी होता है, वन से छोटा भी होता है, वन के बराबर भी होता है और बड़ा भी होता है, ये तीनों चीज़ इसमें लागू होता है, ठीक है। तो आर एफ जब भी पूछा जाए तो तीनों होगा, ठीक है, लेस देन भी होगा, बड़ा भी होगा, छोटा भी होगा, बराबर भी होगा। इसका राइट आंसर क्या होगा, ऑल ऑफ एबव, सभी हो जाएंगे इसके राइट आंसर, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान देना है। तो ऑल ऑफ एबव हो जाएगा, और यदि लेस देन हो रहा है तो इसका मतलब क्या होता है, रिड्यूसिंग स्केल होता है, इनलार्ज स्केल होता है, फुल साइज स्केल, जो कि मैंने आपको पढ़ाया हुआ है। और ये आपका एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है और चार नंबर में ये क्वेश्चन आपको देखने के लिए एग्जाम में मिल सकता है, ठीक है। तो ये चीज़ आप लोग ज़रूर कवर कर लीजिएगा। और आगे भी मैं बताऊंगा कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से लॉन्ग, लॉन्ग टाइप के क्वेश्चंस कौन-कौन से हैं वो भी मैं कराऊंगा, तो आपको टेंशन नहीं लेना है, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आपका यहाँ पे लेंथ ऑफ स्केल निकालने के लिए बोला गया है, विथ आर एफ दिया हुआ है one by forty to measure up to six metre will be, ठीक है। तो यहाँ पे क्या निकालना है आपको, लेंथ ऑफ स्केल, जिसको हम लोग शॉर्ट में लिखते थे क्या, एल ओ एस लिखते थे, जब हमने स्केल पढ़ाया था तो उसमें मैंने आपको बताया था, ठीक है।
तो लेंथ ऑफ स्केल कैसे निकालते थे, इसका फॉर्मूला होता था आपका क्या चीज़, तो इसका फॉर्मूला होता था आपका R F into maximum length, जो अप टू सिक्स मीटर दिया हुआ, ये क्या है, मैक्सिमम लंबाई है उसका, तो इसको बोलते थे क्या, मैक्सिमम लेंथ बोलते थे, है ना। तो आर एफ देखिए दिया हुआ वन बाय फोर्टी, तो वन बाय फोर्टी यहाँ पे रखेंगे और मैक्सिमम लेंथ क्या दिया गया, सिक्स मीटर में दिया गया है, और आंसर देखिए यहाँ किसमें, सेंटीमीटर में है ना, तो इसको हमको सेंटीमीटर में कन्वर्ट करना पड़ेगा, तो एक सौ से हमने गुना कर दिया। क्यों किया, क्योंकि ये जो हमारा मैक्सिमम लंबाई मीटर में है और यहाँ आंसर सारा सेंटीमीटर में है, इस वजह से हमने इसको सेंटीमीटर में कन्वर्ट कर लिया। तो छः मीटर का हमारा छः सौ सेंटीमीटर हो जाएगा, ठीक है। अब इसको कटा दीजिए, एक जीरो से एक जीरो कटा, चार से साठ कटा, पंद्रह बार में, है ना। तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन में पंद्रह है, पंद्रह सेंटीमीटर सी नंबर है ना, तो फिफ्टीन सेंटीमीटर जो होगा इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से आप भी निकाल सकते हैं लेंथ ऑफ स्केल, बस आपको फॉर्मूला याद होना चाहिए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आपके सामने है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, pictorial view drawn on isometric scale are called, ठीक है। तो पिक्टोरियल व्यू, ठीक है, तो यहाँ पूछा गया क्या पिक्टोरियल व्यू। पिक्टोरियल व्यू कहने का मतलब है कोई भी ऑब्जेक्ट है आपका, जो उसका यदि कोई थ्री डी ऑब्जेक्ट है तो सेम टू सेम वही ऑब्जेक्ट को जब हम लोग बनाते हैं, किसमें बनाते हैं, जैसे आपका यहाँ पे आप देख सकते हैं ये क्यूब या क्यूबॉइड बोल लें, जब इसको हम लोग आइसोमेट्रिक स्केल में बनाएंगे, ये चीज़ आप यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, आइसोमेट्रिक स्केल का बात किसका हो रहा है, आइसोमेट्रिक स्केल का बात हो रहा है। तो जब भी हम लोग आइसोमेट्रिक स्केल का हेल्प करके बनाएंगे तो वो हमारा क्या बनेगा, आइसोमेट्रिक प्रोजेक्शन बनेगा, ये चीज़ ध्यान दीजिएगा, ठीक है। तो क्या बनेगा हमारा, आइसोमेट्रिक प्रोजेक्शन बनेगा। और दूसरा एक टर्म इसमें मैंने आपको बताया था आइसोमेट्रिक व्यू के बारे में। तो आइसोमेट्रिक व्यू कब बनता है आपका, जब आइसोमेट्रिक हम लोग वहाँ पे ट्रू लेंथ यूज़ करते हैं ना, जब ट्रू लेंथ यूज़ करते हैं तब क्या बन मिलता है हमें, आइसोमेट्रिक व्यू मिलता है। लेकिन जब हम लोग आइसोमेट्रिक लेंथ का यूज़ करेंगे यानी आइसोमेट्रिक स्केल का यूज़ करेंगे तो क्या मिलेगा हमें, आइसोमेट्रिक प्रोजेक्शन मिलेगा, है ना। तो आइसोमेट्रिक व्यू और आइसोमेट्रिक प्रोजेक्शन, इस दोनों में भी मैंने डिफरेंस जो है क्लास में कराया हुआ था आपको, और जिन बच्चों को नहीं पता है वो लोग ध्यान देंगे। आइसोमेट्रिक प्रोजेक्शन जो होता है वो आपका आइसोमेट्रिक स्केल का यूज़ करके बनाया जाता है, और आइसोमेट्रिक व्यूज़ होता है वो आपका ट्रू लेंथ का यूज़ करके बनाया जाता है, एक्चुअल लंबाई का यूज़ करके, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आ चुका है आपके सामने, चलिए आंसर कीजिए जल्दी से। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है आपका, a square in a regular multi view projection, ठीक है। तो यहाँ पे स्क्वायर की बात हो रही है, regular multi view projection appear in a isometric view as बताना है, ठीक है। तो कोई भी स्क्वायर है उसका हम लोग जब आइसोमेट्रिक प्रोजेक्शन में बनाते हैं उसको, तो वो किस फॉर्म में नज़र आता है, हमें ये चीज़ बताना है, ठीक है। कोई स्क्वायर है हमको, जब हम लोग इसको आइसोमेट्रिक व्यू में बनाएंगे, जब आइसोमेट्रिक व्यू में इस तरह से हम लोग बनाते थे एक्स वाई प्लेन में या फिर वाई जेड प्लेन में, तो स्क्वायर जो होता था वो किस फॉर्म में नज़र आता था आपका, रोम्बस में बदल जाता था, ठीक है। स्क्वायर किस में चेंज हो जाता था, रोम्बस में चेंज हो जाता था। ये चीज़ मैंने आपको पढ़ाया था। और सर्कल का यदि हम लोग आइसोमेट्रिक व्यू बनाते थे तो ये क्या हो जाता था, एलिप्स में बदल जाता था, है ना। सर्कल जो होता था वो बेसिकली हमारा एलिप्स में कन्वर्ट हो जाता है, स्क्वायर जो होता है वो रोम्बस में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान देना है। तो कोई भी इसमें पूछा जा सकता है। तो पिछले साल जो है पूछा गया था आपका स्क्वायर, उसके पहले जो था आपका सर्कल पूछा गया था। तो कोई भी फिगर इसमें से पूछा जा सकता है एग्जाम में, तो सभी को आपको याद रखना है, ठीक है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, the quick access tool bar content. तो क्विक एक्सेस टूल बार ये आपका ऑटो कैड का बेसिकली क्वेश्चन जो है ये आपका ऑटो कैड का है, ठीक है। ऑटो कैड से भी दो तीन क्वेश्चन आपको MCQ में देखने के लिए मिलेगा। तो यहाँ पे क्विक एक्सेस टूल बार का बात हो रहा है, तो क्विक एक्सेस टूल बार जो होता है आपका, इसमें आपका बेसिकली क्या होता है, तो सेट ऑफ नेविगेशन टूल्स होता है, ठीक है। तो ये याद रखिएगा, क्विक एक्सेस टूल बार में आपका सेट ऑफ नेविगेशन टूल्स होते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या आपका यहाँ पे, which of following restrict restrict the cursor movement. ये भी आपका ऑटो कैड का क्वेश्चन है, ठीक है। मैंने बताया आपको हर एक बार एग्जाम में दो तीन क्वेश्चन जो होता है आपका ऑटो कैड का रहता है, तो ये भी आपका ऑटो कैड का क्वेश्चन है। तो देखिए यहाँ पे कह रहा है कर्सर के मूवमेंट को रिस्ट्रिक्ट करता है, कौन सा इसमें से कौन सा ऐसा टूल्स है जो कर्सर के मूवमेंट को रिस्ट्रिक्ट करता है, ठीक है। Specified incremental distance in inside the drawing area. तो कर्सर मूवमेंट को जो रिस्ट्रिक्ट करता है बेसिकली आपका वो होता है आपका ऑर्थो मोड। याद रखिएगा ऑर्थो मोड जो होता है ये आपका क्या करता है ऑटो कैड में कर्सर के मूवमेंट को रिस्ट्रिक्ट करता है, ठीक है। तो ये चीज़ हो जाएगा इसका सी नंबर राइट आंसर। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, the term use most CAD system for rounding corner. Okay, तो कैड में आपका ऑटो कैड में आपका जो कैड सिस्टम होता है बेसिकली वो राउंडिंग कॉर्नर, कोई भी कॉर्नर यदि हमारा है उसको राउंड यदि हमें बनाना है, राउंडिंग करना है, उसको राउंड बनाना है, तो उसके लिए हम लोग कौन सा इसमें से टर्म जो यूज़ करते हैं, तो उसके लिए राइट आंसर होगा आपका क्या, फिलेट। याद रखिएगा फिलेट जो है आपका फिलेट, जब भी हम लोग राउंडिंग करेंगे कॉर्नर को यदि राउंड करने की बात आएगी तो उसके लिए कौन सा टर्म यूज़ होगा, फिलेट टर्म जो वो बेसिकली हमारा यूज़ होगा, ठीक है। तो याद होना चाहिए सभी के को। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, following instrument are needed for drawing the free hand sketching, ठीक है। तो ये आपका यूनिट फोर का क्वेश्चन है फ्री हैंड स्केचिंग का। आ, तो देखिए इसमें क्या पूछा गया है आपका कि कौन सा इसमें से जो है टूल्स है जो कि यूज़ होता है आपका फ्री हैंड स्केच बनाने के लिए। तो ये भी मैंने पढ़ाया हुआ है आपको, ठीक है। फ्री हैंड स्केच की बात हो रही है तो उसमें क्या यूज़ होगा आपका, देखिए बो कंपास पूछ रहा है, स्केल है, सॉफ्ट लीड पेंसिल्स है, इरेजर है, शार्पनर है, ठीक है। तो कंपास तो बेसिकली यूज़ होगा नहीं, तो ये नहीं होगा तो कट जाएगा ये। बाकी सॉफ्ट स्केल, स्केल भी यूज़ नहीं होगा, तो स्केल भी मैंने बताया आपको स्केल भी यूज़ नहीं होता है फ्री हैंड में, तो स्केल इसमें भी है तो ये भी कट जाएगा। इसमें देखिए तीसरा नंबर देखिए सॉफ्ट लीड पेंसिल, पेंसिल बिल्कुल यूज़ होगा, इरेजर भी यूज़ होगा, शार्पनर भी यूज़ होगा, ठीक है। तो फ्री हैंड पेंसिल बनाने, स्केल बनाने के लिए हम लोग, सॉरी फ्री हैंड स्केच बनाने के लिए हम लोग क्या यूज़ करेंगे, सिर्फ पेंसिल, इरेजर और शार्पनर, यही तीन चीज़ जो होता है यूज़ होता है, ठीक है। और बाकी स्केल ये सारा कोई भी ड्राइंग इंस्ट्रूमेंट का यूज़ हम लोग नहीं करते हैं। तो ये चीज़ आपको पता होगा। फ्री हैंड स्केचिंग की जब भी बात करेंगे तो सिर्फ पेंसिल चाहिए होगा, इरेजर चाहिए होगा मिटाने के लिए, और शार्पनर उसको पेंसिल को लीड को सही से सेव करने के लिए हमको शार्पनर चाहिए होगा, ठीक है। तो बस इतना ही चाहिए होगा। उसके बाद चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन और देखते हैं, और यही यहाँ पे और भी क्वेश्चंस दिए गए हैं, तो क्या क्या है।
तो यहाँ पे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपका क्या है, लास्ट क्वेश्चन है ये, इफ़ इज़ देखिए easier and better to draw on isometric projection free hand sketch of an object where orthographic view elevation plane side views are shown are given, ठीक है। देखिए यहाँ पे बोला गया है कि ये सारे यदि आपको दिया हुआ हो तो इसको हम लोग बेटर जो होगा आइसोमेट्रिक व्यू किसको देखिए फिर से एक बार पढ़ लेते हैं, यहाँ पे समझते हैं इसको। करा if a is easier, okay, if is is easier and better to draw on the isometric projection of free hand sketch, ठीक है। मतलब हमको कोई भी आइसोमेट्रिक प्रोजेक्शन बनाना है, किसका, फ्री हैंड, फ्री हैंड हमको बनाना है, ठीक है। तो उसके लिए बेटर होगा कोई भी ऑर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन से हम लोग क्या करेंगे, आइसोमेट्रिक प्रोजेक्शन बनाएंगे तो बेटर होगा यहाँ पे कौन सा, यहाँ पे किसका यूज़ करना, प्लेन पेपर का यूज़ करना या फिर आपका ग्राफ पेपर का यूज़ करना, ग्रिड पेपर का यूज़ करना या फिर नन ऑफ these, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे जब भी हम लोग बात करेंगे, एक चीज़ यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, जब भी हम लोग ऑर्थोग्राफिक्स, ऑर्थोग्राफिक से हम लोग क्या करेंगे, आइसोमेट्रिक बनाएंगे, ठीक है, तो उसके लिए हम लोग ग्रिड पेपर का यूज़ करते हैं। ग्रिड पेपर बेसिकली कैसा होता है, तो देखिए तो बेसिकली जो हमारा ग्रिड पेपर होता है ना, वो कुछ इस तरह से होता है। आपका जो लाइन होता है ये तीस तीस डिग्री पे इस तरह से खींचा हुआ रहता है और एक इस तरह से वर्टिकल होता है नब्बे डिग्री पे। इस तरह से ग्राफ पेपर एक बनता है जिसको हम लोग ग्रिड पेपर बोलते हैं और आइसोमेट्रिक पेपर भी बोलते हैं, और इस पर हमारा आइसोमेट्रिक ड्राइंग जो होता है वो बनाया जाता है, ठीक है। जैसा कि आप लोग जानते होंगे आइसोमेट्रिक एक्सिस जो होता है इस तरह से आपका बना रहता है, तीस डिग्री पे इंक्लाइंड रहता है, तीस डिग्री पे ये भी रहता है, तीस डिग्री पे इधर भी रहता है, और ये आपका नब्बे डिग्री पे रहता है बीच वाला, है ना। तो उसी तरह से यहाँ पे सारे लाइन्स जो होते हैं वो तीस डिग्री पे इंक्लाइंड करके रहता है, और ये मिडिल वाला जो होता है ये आपका ये इस तरह से नब्बे डिग्री पर रहता है। तो इसको हम लोग बोलते हैं क्या, ग्रिड पेपर बोलते हैं, ठीक है। और एक होता है आपका ऑर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन बनाने के लिए, जब हम लोग ऑर्थोग्राफिक बनाएंगे, आइसोमेट्रिक से ऑर्थोग्राफिक बनाएंगे, तो उसके लिए जो हम लोग यूज़ करते हैं वो देखिए उस तरह इस तरह से आपका ग्राफ पेपर आता है जो कि सीधा होता है आपका, ठीक है। यहाँ पे तीस डिग्री पे इंक्लाइंड नहीं रहता है, ये सारे लाइन क्या होते हैं एक दूसरे के नाइन्टी डिग्री पे एक दूसरे को कट करते हैं। लेकिन जब ग्रिड पेपर होता है उसमें क्या होता है, इस तरह से नाइन तीस डिग्री पे इंक्लाइंड रहता है लाइन। ये चीज़ दोनों में डिफरेंस है, ठीक है। तो इसके लिए राइट आंसर क्या होगा, तो इसका ग्रिड पेपर आपको आंसर करना है, यानी सी नंबर इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। तो ये लास्ट क्वेश्चन था, और ये जो क्वेश्चन थे दो हज़ार इक्कीस में पूछे गए थे। उसके बाद दो हज़ार बाईस में जो क्वेश्चन पूछा गया उसका भी मैं यहाँ पे आपको सॉल्यूशन कराऊंगा। तो आप लोगों को बस बने रहना है, और चैनल को यदि सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा, ठीक है। उसके बाद आप लोग देखिए यहाँ पे लॉन्ग आंसर क्वेश्चन जो होता है वो शुरू हो जाता है, जिसको कि ग्रुप बी में रखा जाता है, ग्रुप बी में। और ये लॉन्ग आंसर होता है, इसमें आपका चार नंबर के क्वेश्चन पूछे जाते हैं और पाँच क्वेश्चन टोटल आता है, ठीक है। यानी बीस नंबर ये आपका पूछा जाता है चार नंबर के क्वेश्चन, जिसमें बेसिकली थ्योरेटिकल क्वेश्चन और कुछ यहाँ पे जो आपका ड्राइंग वाला क्वेश्चन भी रहता है। जैसा कि दो नंबर आप देख सकते हैं यहाँ पे आपका यहाँ पे फुल यहाँ पे डिफिनेशन वगैरह पूछा गया है, ठीक है। डिफाइन करना आपको फुल साइज स्केल, इनलार्ज हो गया, रिड्यूसिंग हो गया, रिप्रेजेंटेटिव फ्रैक्शन, ये सारा क्लास में मैंने कराया हुआ है आपको और आगे भी मैं आपको एक बार करा दूंगा। तो ये सारे चीज़ यहाँ पे पूछे गए हैं। थियोरेटिकल क्वेश्चन ज़्यादा इसमें चार नंबर में रखा जाता है, ठीक है। उसके बाद आपका दस नंबर का क्वेश्चन होता है, तो वो सारा भी आगे हम लोग डिस्कस करेंगे। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। यदि किसी टॉपिक के ऊपर आपको वीडियो चाहिए होगा तो नीचे कमेंट कीजिएगा, मैं उसके ऊपर तो ज़रूर वीडियो बनाऊंगा, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।